हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम लोग गौतम अडानी और हाइजनबर्ग क्लैश के बारे में समझेंगे। हाइजनबर्ग एक रिसर्च फर्म है जो कि 24 जनवरी को एक रिसर्च पेपर पब्लिश की, जिसमें उसने गौतम अडानी की कंपनी को फ्रॉड कहा। उन्होंने ये कहा कि उसकी, उनकी कंपनी काफ़ी डेप्थ में है और गौतम अडानी की की फैमिली जो है वो क्रिमिनल एक्टिविटी में इन्वॉल्व है। तो गौतम अडानी का पॉइंट ऑफ व्यू इस वीडियो में हम लोग समझेंगे कि गौतम अडानी का पॉइंट ऑफ व्यू कैसे सही है और हाइजनबर्ग जो कह रहे हैं वो कैसे गलत है। हाइजनबर्ग एक फॉरेन का फर्म है, इंडियन फर्म नहीं है और रिस, रिस, बहुत सारे ऐसे रिसर्च फर्म पूरी दुनिया में है। कोई हाइजनबर्ग कोई एक नई फर्म, कोई नई कंपनी नहीं है, ऐसे बहुत सारी कंपनीज़ हैं। तो इनकी भी बात गलत हो सकती है और गौतम अडानी की कंपनी भी गलत हो सकती है, दोनों कुछ हो सकता है। हाइजनबर्ग के इस रिसर्च पेपर के कारण गौतम अडानी का शेयर जो है वो 20 परसेंट तक नीचे चला गया। हाइजनबर्ग रिसर्च पेपर में ये कहा गया है कि गौतम अडानी काफ़ी फ्रॉड किए हैं और उन, उनके ऊपर डेप्थ है और क्रिमिनल एक्टिविटी में इन्वॉल्व है। तो फ्रॉड उन्होंने कहा है पर उन्होंने इस चीज़ को प्रूव नहीं कर पाया है। गौतम और डेप्थ की बात कही है जो कि नॉट न्यू, कोई नई बात नहीं है। डेप्थ तो हर एक कंपनी में होती है। क्रिमिनल एक्टिविटी उन्होंने कहा ये कि गौतम अडानी की फैमिली जो है वो क्रिमिनल एक्टिविटी में इन्वॉल्व है, तो ये उनके गौतम अडानी की कंपनी की नेचर को बता सकता है, बट 85 परसेंट तक उनका स्टॉक नीचे जाएगा ये कोई क्लियर नहीं बता सकता है। गौतम अडानी पर काफ़ी कॉन्फिडेंस में है। उन्होंने तीन सप्ताह पहले ही एक इंटरव्यू में अपनी कंपनी के ग्रोथ के बारे में बताया था, जो कि उनके कॉन्फिडेंस को बताता है। गौतम अडानी की कंपनी में गौतम अडानी का शेयर है, प्रमोटर होल्डिंग है 60 परसेंट से ज़्यादा है। मतलब गौतम अडानी का खुद का शेयर जो है, शेयर परसेंटेज है 60 परसेंट से ज़्यादा है, जो कि ये बताता है कि उनकी कंपनी काफ़ी ज़्यादा भरोसेमंद है। उनके एसेट्स जो हैं, गौतम अडानी के एसेट्स जो हैं, उनके जो भी उन्होंने लोन लिया है उससे कहीं ज़्यादा है, तीन गुना ज़्यादा है अप्रॉक्स। तो इससे वो क्या किसी को डरने वाली बात नहीं है, वो अपने एसेट्स को बेच के भी लोन पे कर सकते हैं। रही बात हाइजनबर्ग की, तो हाइजनबर्ग एक फॉरेंसिक रिसर्च फर्म है और हम लोग ये जानते हैं कि फॉरेन फॉरेंसिक ऐसे मतलब ऐसे तो बहुत सारी फर्म्स हैं जो दुनिया में चल रही हैं। और फाइनली मैं ये कहना चाहूँगा कि अडानी का जो शेयर प्राइस गिर रहा है वो वापस से ऊपर चला जाएगा, क्योंकि आ, क्योंकि इस एक आदमी के कहने से कुछ नहीं हो जाता। अगर पूरे लोग कहेंगे तभी हम कह सकते हैं। बहुत सारी फर्म्स ऐसी कहेंगी कि गौतम अडानी में ऐसा कुछ है तो ज़रूर गलत हो सकता है, पर एक आदमी के कहने से कुछ नहीं हो जाता। तो वापस से शेयर प्राइस अडानी के ऊपर जाने वाली है।